हेलो ये नमस्कार दोस्तों मैं नामे गौरब और आप देख रहे है टेक्निविशनों जी यानि टेक्निकल यान का बन्दा दोस्तों कोरोना वाइरिस से बचने के लिए कल यानि 22 मार्च 2020 को जनता कर्प्यू लगा गया था जिसमें आप लोगों से सुबह 7 वजे से साम 9 वजे तक बाहर ना निकलने की अपील की गए थी दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जनता कर्प्यू क्या है और इस जनता कर्प्यू को क्यो लगाया गया है और इस जंता कर्फ्यू का हमारे देश पर क्या प्रवाब पड़ा तो ये वीडियो बहुत ही ज्यादा महत्पूल होने माली है इस वीडियो में लाज तक बने रहेगा दोस्तों बिना देरी कि इस वीडियो को सुरू करते हैं तो आईए दोस्तों जान लेते हैं कि जंता कर्फ्यू क्या है दोस्तों ये कर्फ्यू 1244 के तायत लगा जाता है जिसमें फोस्त का इस्तिमाल किया जाता है कि किसी जगा पब्लिक जमा ना हो और भीर ना लगे अगर कोई इस नियम का उलंदन करता है तो उसके खिलाब लिए खुदी ही लगा जाता है और जनता के विवेक पर छोड़ दिया जाता है कि बेश सुरक्सा कारणों से खुदी घर पर रहें घर से बहार ना निकले और पुलिस कर्मियों की ओर से कोई पावंदी नहीं लगाई गई तो ये दोस्तों आप लोगों को ही देखना है कि आप लोग ही घर से बहार ना निकले और घर पर ही रहें दोस्तों भारत सरकार ने 22 मार्च को जनता कर्पियों को लेकर एक एडवाईजरी जारी की थी जिसमें सभी को अपील की गई थी कि 22 मार्च को पूरी जनता इस कर्पियों का पालन करें और घर पर ही रहें कही घर से बाहर ना निकले जिनका घर से निकलना बहुत ज़्यादा जरूरी है या कोई बहुत ज़्यारा मजबूरी है बही घर से बाहर निकले इसके साथ सरकार ने यह भी अपील की कि हम सभी को एक जुट होकर कोरोना बाइरस से इस बरतेक संक्रमन को रोकना हो तो दोस्तों आईए जान लेते हैं कि जनता करफ्यू क्यों लगाया गया दोस्तों जनता करफ्यू का खास उदे से लोगों को एक दूसरे के संपर्थ में आकर संक्रमित होने से रोकना है अगर लोग एक दूसरे के संपर्थ में कम से कम आएंगे तो लोगों में कोरोना बाइरस के फैनने का खत यानि थर्ड स्टेज नहीं है दोस्तो ऐसे में हम साथदानी से रहकर इसके बड़ते संक्रमल को रोक सकते हैं क्योंकि कोरोना वायरस की तीसरी अवस्ता बहुत ही ज्यादा खतरनाक है दोस्तो कोरोना वायरस का असर हवा में कुछ गंटे और जमीन पर लगवग 14 गंटों तक रहता है ऐसे में अगर हम 14 गंटों तक इस बायरस से संक्रमिक ब्यक्ति से दूर रहें तो इसके संक्रमल का खत्रा काफी कम हो जाएगा दोस्तो देश में बहुत बड़ी संख्या में डोक्टर्स और हेल्थ बरकस मरीजों की सेवा कर रहे हैं ऐसे लोगों के लिए कोरोना वायरस किसी खत्रे से खाली नहीं है फिर भी बे लोग अपनी जान को जोकिम में डाल कर हम लोगों की सेवा कर रहे हैं दोस्तो ऐसे लोगों को प्रोटसाहित करते हुए सरकार ने अपील की थी कि साम को ठीक पांच वजे अपने घर के दरवाजों खेलकियों और बालकनी प पर सभी लोगों ने खूब समतन करते हुए थाली ताली और गंटी वजा कर अभार वियक्त किया तो आएए दोस्तों हम बात करेंगे कि जनता कर्फियों का क्या असर रहा है दोस्तों जनता कर्फियों के तहत कल मौल सौपिंग सेंटर और जादातर दुकाने बंद रही हाल पैसेंजर ट्रेन बंद रहेंगी रहिवार सुबा चार वजे से मेल ट्रेन भी बंद थी रहिवार रातरी दस वजे तक सभी इंटर सिटी ट्रेन कैंसल रही दोस्तों इसके अलावा लवक साथ सो से भी ज्यादा ट्रेनी पहले से ही कैंसल रही लोकल ट्रेनी भी कम से कम चल राज्यों की बस सेवाई भी रोकी गई जिन में उत्तर प्रदेश, दिल्ली, गुजरात, हर्याणा, तमिल नाडू एबं उडिसा जैसे राज्यों में सरकारी बसे बंद रही। कैप सर्विस जैसे उवर और ओला की कोशिस भी यही रही कि ड्राइवर्स जादा रोड उपर ना रहें। हाला कि इमर्जेंसी सर्विस के लिए कैप सर्विस एविलेवल रही। दोस्तो पेट्रोल पंपों को लेकर अलगलग राज्यों में अलगलग आदेश थे। इंडियन पेट्रोलियम डिलर्स ने बंदी का एलयान किया। उत्तरप्रदेश, केरल, आंध्रप्रदेश, तलंगाना और कन्नाटक में पेट्रोल पंप बंद रहे। लगवग एक वाइरस हावा में कुछ घंटे और जमीन पर लवक 14 घंटों तक रहता है। अगर कोई दूसरा ब्यक्ति उसके संपर्क में जाता है तो बहभी संक्रमित हो जाता है। दोस्तो इसलिए ये जनता कर्प्यू लगाया गया ताकि सभी लोग 14 घंटों तक अपने घर में रहें और कोई भी ब्यक्ति संक्रमित ब्यक्ति के संपर्क में नहीं आये और वाइरस को जादा से जादा फैलने से रोका जा सके। तो दोस्तो उमीद है कि आप सभी लोगों ने इस जनता कर्प्यू का पालन किया होगा और किसी भी संक्रमित ब्यक्ति के संपर्क में नहीं आये ह अगर आगे भी सरकार को हमारी सुरक्षा के लिए इस जनता करफ्यू को लगाने की जोद पड़ी तो हम उसका पालन करने के लिए तैयार रहेंगे। दोस्तों मेरे द्वालत दीस जनकारी, अगर आप लोगों को पसंदाइए, तो इस वीडियो को जोई कर देना चैनल को सब्क्राइब कर दो साती बैल आइकन को ओल पर किलिक कर लेना और दोस्तों इस वीडियोगों को ज़या से ज़यर करना ताकि ओ लोग भी इस जनकारी को प